नमस्कार, apka akhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। पंजाब की राजनीति एक अजीब से चौराहे पर खड़ी है, दो राहे पर भी नहीं। किधर जाएगी, क्या रुख अपनाएगी, कौन सा रास्ता अपनाएगी, किसी को अभी कोई स्पष्टता नहीं है। लेकिन बदलाव हो रहा है, जिसको कहते हैं चर्निंग हो रही है, मंथन हो रहा है। बदलाव होगा, अब इसमें से अमृत निकलेगा, विष निकलेगा, किसी को पता नहीं है। लेकिन जो स्थिति है, यथास्थिति है, वो बनी नहीं रहेगी, इतना दिखाई दे रहा है। पिछले कई सालों से ये बदलाव लगातार हो ही रहा है। जिस तरह से 2007 से 2017 तक shiromani akali dal का राज चला, कहने को तो प्रकाश सिंह बादल मुख्यमंत्री थे, लेकिन वो सरकार खासतौर से आखिरी पाँच साल सुखबीर बादल चला रहे थे। और सुखबीर बादल के कारण अकाली दल का जो भी रुतबा था, जो रुआब था, जो आभा मंडल था, वो सब खत्म हो गया, उसकी साख खत्म हो गई। अकाली दल की ओर पंजाब के लोग अब देखने के लिए तैयार नहीं हैं। 2017 में सत्ता से बाहर हो गए, भारी बहुमत से कांग्रेस पार्टी को सत्ता में ले आए। उस समय लग रहा था कुछ लोगों को और बहुत से पर्यवेक्षकों को, और ऐसा ज़मीन पर दिखाई भी दे रहा था कि शायद आम आदमी पार्टी की सरकार आ जाए। लेकिन आम आदमी पार्टी के एक बड़े नेता ने, जो अपने को बड़ा मानते हैं, उन्होंने बयान दे दिया कि पंजाब में सरकार बनी आम आदमी पार्टी की तो अरविंद केजरीवाल मुख्यमंत्री बनेंगे। सिखों का मन बदल गया कि पंजाब में हरियाणा का आदमी, वो भी गैर सिख, आकर मुख्यमंत्री बनेगा, ये कैसे हो सकता है। कांग्रेस जिसको छोड़ चुके थे लोग, फिर से अपनाया और भारी बहुमत से सत्ता में आ गई। कैप्टन अमरिंदर सिंह मुख्यमंत्री बने। कैप्टन अमरिंदर सिंह को अपने पूरे राजनीतिक जीवन में ऐसा अपमान नहीं झेलना पड़ा होगा जैसा अपमान उनको गांधी परिवार के कारण झेलना पड़ा। और गांधी परिवार ने इसके लिए हथियार बनाया नवजोत सिंह सिद्धू को, जो अब राजनीति से बाहर हो चुके हैं। उनको चुनौती के रूप में पेश किया कैप्टन अमरिंदर सिंह के सामने, मंत्री बनाया, फिर उनको प्रदेश अध्यक्ष बनाया, फिर उनको मुख्यमंत्री भी बनाने की कोशिश हुई, वो हालांकि वो कोशिश सफल नहीं हुई। और ये सब ऑपरेशन जो है पर्दे के पीछे से प्रियंका वाड्रा कर रही थी। तो पंजाब में कांग्रेस पार्टी को डुबोने का सबसे बड़ा श्रेय, श्रेय ही शब्द इस्तेमाल करूंगा, अगर किसी को है तो गांधी परिवार में, गांधी परिवार को, और उसमें भी प्रियंका वाड्रा को।
कैप्टन अमरिंदर सिंह राजीव गांधी के दोस्त थे, गांधी परिवार के एक तरह से फैमिली मेंबर की तरह थे। उनको हटाया गया, ये बड़ी बात नहीं है, राजनीति में ये सब चलता रहता है और कांग्रेस में भी चलता रहता है। ये ये कोई अनहोनी बात नहीं होती, कोई नई बात नहीं होती कि उनको मुख्यमंत्री पद से हटा दिया जाता, लेकिन उनको अपमानित करके हटाया गया। उन्होंने कांग्रेस छोड़ दी, अपनी अलग पार्टी बनाई, फिर अपनी पार्टी का मर्जर भारतीय जनता पार्टी में कर दिया। भारतीय जनता पार्टी ने उनको क्यों लिया, ये भारतीय जनता पार्टी जानती होगी, क्योंकि ये जो तथाकथित किसान आंदोलन था उसके प्रणेता, उसके पीछे की ताकत कैप्टन अमरिंदर सिंह थे। उन्होंने ही पंजाब में धरने पर बैठे किसानों को दिल्ली भेजा। तो पूरे इस तथाकथित किसान आंदोलन का किसी को आर्किटेक्ट या रणनीतिकार कह सकते हैं तो कैप्टन अमरिंदर सिंह थे, जिसने बीजेपी का बहुत नुकसान किया, खासतौर से प्रधानमंत्री narendra modi की साख पर बड़ा बट्टा लगाया। उनको अपने तीन कृषि कानून वापस लेने पड़े। लेकिन वो बात अब अतीत की हो गई है, बात वर्तमान की करते हैं। सुखबीर सिंह बादल जो shiromani akali dal के अध्यक्ष थे, उनको अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा है। इस्तीफा दिया नहीं है, इस्तीफा देना पड़ा है। उन्होंने बड़ी कोशिश की कि अध्यक्ष पद पर बने रहे। 2007 से 2017 के बीच में जो कुछ हुआ, जिस तरह से गुरु ग्रंथ साहब की बेअदबी हुई, उसके अलावा डेरा सच्चा सौदा के गुरमीत राम रहीम के मामले में जो उन्होंने बेअदबी की, उसको जिस तरह से माफ़ी दिलाने में जो सुखबीर बादल की भूमिका रही, जिन लोगों ने गुरु ग्रंथ साहब की बेअदबी की 2015 में, उनको सज़ा नहीं दिलाया। सुखबीर बादल उस समय सरकार में थे और एक तरह से डी फैक्टो मुख्यमंत्री ही थे, नहीं दिलाई सज़ा उनको। और बहुत से लोगों का मानना है कि उनका बचाव किया, हालांकि इस, ये बात सही नहीं लगती कि उन्होंने बचाव किया होगा, लेकिन सज़ा दिलाने में वो गंभीरता नहीं दिखाई। इन सब कारणों से और बहुत से कारण जुड़ते गए, अकाल तख्त के सामने उनको पेश होना पड़ा। अकाल तख्त ने उनको इन सब मामलों का दोषी ठहराया और tankhaiya घोषित कर दिया। tankhaiya घोषित कर दिया, लेकिन अभी उनको धार्मिक सज़ा नहीं सुनाई गई है। अकाल तख्त किसी को tankhaiya घोषित कर दे तो वो फिर अगर राजनीतिक व्यक्ति है तो किसी राजनीतिक गतिविधि में शामिल नहीं हो सकता। पिछले दिनों आम आदमी पार्टी की जो सरकार पंजाब में है उसके खिलाफ एक धरने में शामिल हुए थे सुखबीर बादल, इस पर अकाल तख्त ने ऐतराज़ किया तो उनको उस वहाँ से हटना पड़ा। उसके बाद जो चार विधानसभा के उपचुनाव हो रहे हैं उससे बाहर हो गई अकाली दल, वो उपचुनाव नहीं लड़ रही है।
तो सुखबीर बादल ने अपना इस्तीफा कार्य समिति को भेज दिया है। 29 अगस्त को उनको अंदाज़ा था कि ये होने वाला ही आने वाला है, वो केवल टालने की कोशिश कर रहे थे, जो निश्चित था होना उसको टालने की कोशिश कर रहे थे और कोशिश कर रहे थे कि नए अध्यक्ष के चुनाव की तारीख जितनी नज़दीक आ जाए उतना अच्छा है, उस समय फैसला लें तो उनके लिए शायद अच्छा होगा। तो 29 अगस्त को उन्होंने बलविंदर सिंह मुंदड़ को कार्यकारी अध्यक्ष बना दिया। जब तक प्रकाश सिंह बादल रहे, जीवित रहे, एक्टिव रहे, अकाली दल से नाराज़गी लोगों की थी, सरकार के कामकाज से नाराज़गी थी, लेकिन अकाली दल के अंदर असंतोष नहीं था। सुखबीर बादल के अध्यक्ष बनने और प्रकाश सिंह बादल के निधन के बाद नेतृत्व को लेकर, पार्टी चलाने के तरीके को लेकर बड़ा असंतोष था। सुखबीर बादल सुनने को तैयार नहीं थे। नतीजा ये हुआ कि सात आठ सीनियर लीडर्स ने पार्टी छोड़ दी और अकाली दल सुधार लहर नाम की एक नई पार्टी बना ली। इन सब लोगों का कहना था कि अकाली दल की अगर पुरानी साख लौटानी है, कुछ भी सुधार होना है तो सुखबीर बादल के रहते नहीं हो सकता, तो सुखबीर बादल को पद छोड़ देना चाहिए। लेकिन सुखबीर बादल तैयार नहीं थे। जब उनको लगा कि अब इसके बिना काम नहीं चलेगा, कि वो किसी राजनीतिक गतिविधि में शामिल हो नहीं सकते क्योंकि उनको tankhaiya घोषित किया जा चुका है, तो ऐसे में उनके सामने कोई रास्ता नहीं बचा था, तो उन्होंने इस्तीफा दे दिया। अब उनके खिलाफ अकाल तख्त को धार्मिक सज़ा सुनानी है। अब उनको माफ़ी मिलेगी, सज़ा मिलेगी, सज़ा मिलेगी तो किस तरह की मिलेगी ये किसी को मालूम नहीं है। तो अकाली दल पूरी पार्टी ही एक अनिश्चितता के दौर से गुजर रही है। अकाली दल में हर पाँच साल में संगठन के चुनाव होते हैं, अगर आप उनको चुनाव कहना चाहें तो वो पंचवर्षीय चुनाव हैं। वो 14 दिसंबर को, इसी साल 14 दिसंबर को पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव होना है। और जो असंतुष्ट गुट है उसका कहना है, और पार्टी के अंदर और भी लोग हैं जिनका कहना है कि अगर सुखबीर बादल पिछले दरवाजे से लौटने की कोशिश करेंगे अध्यक्ष के रूप में तो ये बहुत बुरा होगा पार्टी के लिए। और वो लौट भी नहीं सकते जब तक अकाल तख्त ने उनको tankhaiya घोषित कर रखा है और धार्मिक सज़ा नहीं दी जाती है जब तक, और उसका क्या नतीजा होता है ये तो बाद में पता चलेगा। लेकिन अभी फ़िलहाल सुखबीर बादल का राजनीतिक भविष्य अंधकारमय है, उनका कोई भविष्य दिखाई नहीं दे रहा है। अकाल तख्त से उनको जो भी सज़ा मिले वो उनके राजनीतिक भविष्य के लिए, उनके पॉलिटिकल करियर के लिए बहुत ही नुकसानदेह साबित होगा। तो ये हो सकता है कि दशकों बाद shiromani akali dal को बादल परिवार से छुटकारा मिल जाए, और यही पार्टी के अधिकांश नेता चाहते थे कि प्रकाश सिंह बादल के बाद अब बादल परिवार का इस पर कब्जा नहीं होना चाहिए।
पूरी पार्टी पर बादल परिवार का और ख़ास तौर से सुखबीर बादल का कब्जा था और है। उसी के विरोध में ये असंतुष्ट गुट सामने उभरा है। सीनियर लीडर्स हैं जो पार्टी से अलग हुए हैं। अब वो सुखबीर बादल को फिर से अध्यक्ष तो नहीं मानने वाले। तो दो पार्टियां जो सबसे बड़ी थीं पंजाब की राजनीति में आज़ादी के बाद से, बल्कि कहें राज्य बनने के बाद से अगर कहें तो वो कांग्रेस और shiromani akali dal. कांग्रेस पार्टी लगातार गिरावट पर है। उसने सारे हथकंडे अपनाकर देख लिए। 2022 के विधानसभा चुनाव से पहले दलित को मुख्यमंत्री बनाकर देख लिया, बड़ी उम्मीद थी 30 परसेंट से ज़्यादा दलित हैं पंजाब में, उनका वोट मिल जाएगा और फिर से सरकार बन जाएगी, लेकिन वो चला नहीं कार्ड। charanjeet singh channi किसी काम के साबित नहीं हुए। अब वो संसद में पहुंच गए। लेकिन पंजाब में कांग्रेस की स्थिति में सुधार की कोई गुंजाइश नज़र नहीं आ रही है। आम आदमी पार्टी सत्ता में है, प्रचंड बहुमत से सत्ता में है, लेकिन लोकसभा चुनाव में ये पता चला कि लोग आम आदमी पार्टी को पंजाब से बाहर जाने या राष्ट्रीय राजनीति करने लायक तो पंजाब के लोग भी नहीं मानते। इससे पहले दिल्ली के लोग नहीं मानते थे, पंजाब के लोगों ने भी ये बता दिया। और विधानसभा में क्या होगा इसके बारे में कहना मुश्किल है। जिस तरह से अलोकप्रिय होती जा रही है भगवंत सिंह मान की सरकार, उसके खिलाफ जिस तरह असंतोष बढ़ रहा है, और सबसे बड़ी बात यह है कि राज्य की वित्तीय स्थिति दिन पर दिन खस्ता हाल होती जा रही है। ये जो अरविंद केजरीवाल का चुनाव जीतने का फॉर्मूला है फ्री बीज का, मुफ्त मुफ्त मुफ्त, वो मुफ्त जो है वो पंजाब, पूरे पंजाब पर भारी पड़ रहा है, पूरे पंजाब के लोगों पर भारी पड़ रहा है। उसकी वजह से पंजाब की वित्तीय स्थिति में सुधार की कोई संभावना भी नहीं नज़र आ रही है। न तो सरकार ऐसा कोई कदम उठा रही है जिसकी वजह से वित्तीय स्थिति सुधरे। तो उसके पास एक ही रास्ता बचता है, केंद्र को गाली देना, केंद्र को कोसना, केंद्र को इस सब के लिए जिम्मेदार ठहराना कि केंद्र सरकार सहयोग नहीं कर रही है, पैसा नहीं दे रही है, इसलिए राज्य सरकार की हालत यह है। अभी पिछले दिनों ऐसा भी हुआ कि एक महीने राज्य कर्मचारियों की सैलरी पहली तारीख को नहीं गई, हालांकि बाद में मिल गई उनको, लेकिन ये स्थिति फिर नहीं आएगी इसकी कोई गारंटी नहीं दे सकता। तो आम आदमी पार्टी जो सत्ता में है इतने बड़े बहुमत से, उसकी ज़मीन हिली हुई है, कब वो गिर पड़ेगी कुछ पता नहीं है। सरकार कार्यकाल पूरा करेगी इस, ये तो दिखाई दे रहा है, लेकिन क्या होगा 27 में इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। क्या आम आदमी पार्टी लौट कर आएगी? इसका दावा तो आम आदमी पार्टी के लोग निजी बातचीत में भी करने को तैयार नहीं।
स्थिति बहुत खराब है आम आदमी पार्टी की। कांग्रेस के बारे में मैंने बता दिया और shiromani akali dal का क्या हाल है आप देख रहे हैं। पिछले लोकसभा चुनाव में 2019 में उनको 27.5 परसेंट वोट मिले थे और इस लोकसभा चुनाव में वो घटकर 13.4 परसेंट पर आ गए। और इसी तरह से विधानसभा में सिर्फ तीन सीटें मिली, लोकसभा की एक सीट मिली तेरह में से। तो अकाली दल जिस ढलान पर है उस ढलान पर कोई रुकावट कहीं दिखाई नहीं दे रही जिससे उसकी गिरने की जो गति है वो रुक जाए। और सुखबीर बादल के रहते ये तो और भी संभव नहीं है, लेकिन कोई नया नेतृत्व तो आएगा और कोई चमत्कारिक परिवर्तन कर देगा ऐसा भी दिखाई नहीं दे रहा है। अब ले देकर बचती है भारतीय जनता पार्टी। भारतीय जनता पार्टी का सारा ढांचा, सांगठनिक ढांचा जो इस समय है वो उधार पर टिका हुआ है। उधार के नेता हैं, उधार के जो है पदाधिकारी हैं, कोई अपना नहीं। जो अपने हैं वो घर बैठ, उनको समझ में नहीं आ रहा है कि अपने ही घर में हम कैसे बेगाने हो गए। और पार्टी इसके बारे में कुछ सोच रही हो, मतलब कम से कम ज़मीन पर ऐसा दिखाई नहीं दे रहा है। बंद कमरों की बैठकों में विचार हो रहा हो तो अलग बात है, लेकिन जो पुराने कार्यकर्ता हैं, नेता हैं, वो निराश और हताश हो चुके हैं। वो अपनी ही पार्टी के नेतृत्व से नाउम्मीद हो चुके हैं। उनको लग रहा है उनके बारे में उनकी सुध लेने वाला कोई है नहीं। जो बाहर से आ रहे हैं उनको सब कुछ मिल रहा है, जो दशकों से संघर्ष कर रहे हैं वो हाशिए पर पड़े हैं। उनकी योग्यता के बारे में पार्टी को कोई भरोसा नहीं है। लेकिन जो कल तक पार्टी को गाली देते थे, प्रधानमंत्री के खिलाफ जो है व्यक्तिगत रूप से हमला करते थे, वो लोग आज कोई राज्यसभा में है, कोई अध्यक्ष है, तो कोई केंद्र में मंत्री है, किसी को कोई संवैधानिक पद मिल गया है। और ये सब, इनमें से कोई ऐसा नहीं है जो भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा से रत्ती भर भी सहमत हो, या पार्टी ज्वाइन करने के बाद भी भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा पर चलने की कोई उनकी तैयारी या उनके रुख में परिवर्तन दिखाई दे रहा हो, ऐसा भी नहीं है। तो अब आप बताइए कि पंजाब में कौन सी पार्टी, 2027 में विधानसभा चुनाव है, हालांकि समय है उसमें अभी, लेकिन अभी जो स्थिति है उसमें पंजाब की राजनीति में इतना बिखराव, मुझे नहीं लगता किसी राज्य की राजनीति में इस तरह का बिखराव आया हो कि जब कोई भी एक पार्टी राज्य की राजनीति की धुरी बनने की स्थिति में ही ना हो। कोई ऐसी पार्टी नहीं है जिसके इर्द गिर्द जो है चुनावी समीकरण बन सके या राजनीतिक समीकरण बन सके या राजनीतिक ध्रुवीकरण हो सके।
तो न तो कांग्रेस इस स्थिति में है, आम आदमी पार्टी सरकार में है, सत्ता में है, लेकिन जनता में धीरे धीरे उसकी स्थिति खराब होती जा रही है। तो 2027 आते आते उसकी स्थिति में कोई सुधार तो होने वाला नहीं है, कितनी खराब होगी प्रश्न इसका है। अकाली दल का हाल आप देख रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के उठने की कोई संभावना नहीं दिख रही है, क्योंकि उधार के लोगों को लेकर जिनका आपकी विचारधारा में, आपके संगठन के लोगों की जो कार्यशैली है उसमें विश्वास न हो, तो उनसे कैसे उम्मीद करते हैं कि आप वो पार्टी को आगे बढ़ाएंगे। लेकिन भारतीय जनता पार्टी इसी दिवा स्वप्न में जी रही है। तो पंजाब की राजनीति एक चीज़ तो दिखाई दे रही है कि अकाली दल, shiromani akali dal बादल परिवार के चंगुल से मुक्त होने जा रहा है। अब सुखबीर बादल के लिए पार्टी के अध्यक्ष के रूप में लौटना बहुत ही कठिन है। असंभव नहीं कह रहा हूं इसलिए कि राजनीति में असंभव कुछ नहीं होता है। कब क्या परिस्थिति बदल जाए और क्या हो जाए किसी को मालूम नहीं, लेकिन जो सुखबीर बादल की छवि है, केवल मामला ये नहीं है कि अकाल तख्त से उनको सज़ा मिलने वाली है और tankhaiya घोषित हो चुके हैं। इससे पहले भी कई नेता tankhaiya घोषित हो चुके हैं, माफ़ी मिल चुकी है, राजनीति में लौट चुके हैं, लेकिन सुखबीर बादल की समस्या केवल वहाँ तक अकाल तख्त से मिली सज़ा तक नहीं है या मिलने वाली सज़ा और tankhaiya घोषित होने तक नहीं है। वो जो है सांगठनिक समस्या है। संगठन उनको स्वीकार करने को तैयार नहीं है और सुखबीर बादल इस बात को स्वीकार करने को तैयार नहीं कि संगठन उनको स्वीकार नहीं कर रहा है। तो इसलिए जो है दोनों में टकराव खत्म हो जाएगा या चौदह तारीख को कौन अध्यक्ष बनता है, क्या वो ऐसा कुछ कर पाएगा, क्या वो दोनों गुटों को जोड़ पाएगा, क्या वो पार्टी में समन्वय स्थापित कर पाएगा, ये एक बड़ा सवाल है। सुखबीर बादल अगर अपने किसी प्रॉक्सी को अध्यक्ष बनवाना चाहेंगे तो अकाली दल की स्थिति और ख़राब होने वाली है। तो अकाली दल में बड़ी टूट हो सकती है चौदह दिसंबर के बाद। निर्भर करता है कि अध्यक्ष कौन बनता है और उसमें समन्वय की कितनी क्षमता है और वो पार्टी को, को लेकर उसका विजन क्या है, आगे किस तरह से चलाना चाहता है, बढ़ाना चाहता है और ख़ास तौर से सुखबीर बादल और बादल परिवार को लेकर उसका रवैया क्या है। तो कुल मिलाकर स्थिति ये है कि दिसंबर का महीना, मैंने जो है कल कहा था कि कांग्रेस और इंडिया अलायंस पर भारी पड़ने वाला है, अकाली दल और पंजाब की राजनीति पर भी भारी पड़ने वाला है। तो दिसंबर में आप देखिए पंजाब की राजनीति का ऊंट किस करवट बैठता है। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।